Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम डेढ़ मीटर फैब्रिक में Trendy Palazzo Pant की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को देखिए डबल फोल्ड करके रखा है। चौड़ाई में हमने इसको डबल फोल्ड किया है। ये इसकी लंबाई है। तो अभी मैं आपको इसको मेजर करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ से मेजर करेंगे तो 40 इंच तक ये वन मीटर है और उसके बाद यहाँ से मेजर करेंगे तो ये यहाँ पर 21 इंच का है, तो मतलब आधा मीटर है। तो ये टोटल हमारा डेढ़ मीटर फैब्रिक है। सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे और इसको हम चौड़ाई में फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से एक बार फोल्ड करना है। तो ये हो गया हमारा डबल फोल्ड। उसके बाद हमें इसको एक बार और फोल्ड कर लेना है। तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। तो हमने इसको अच्छे से प्रेस कर लिया है फोर फोल्ड करके। ये देखिए यहाँ पर ये ओपन साइड है, फोर लेयर्स है और यहाँ पर ये फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो फिफ्टीन इंच की है। अब यहाँ पर हम टू इंच पे मार्क करेंगे बेल्ट के लिए। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अब यहाँ से हम लेंथ लेंगे। तो पैंट की रेडी लेंथ है थर्टी सेवन इंच, उसमें से हम वन इंच माइनस करेंगे क्योंकि वन इंच हम एक्स्ट्रा पट्टी यहाँ पर अटैच करेंगे। तो लेंथ हम लेंगे थर्टी सिक्स इंच। यहाँ पर भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर हमें कमर का निशान लगाना है। तो कमर के लिए हमें हिप का मेजरमेंट लेना है। तो जितना हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch loosening add करना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus two inch loosening लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर कमर आ गया इलेवन इंच का। उसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ हम आसन लेंगे। तो आसन के लिए हिप का fourth part plus three inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus three inch loosening लेंगे तो वो आ जाता है ट्वेल्व इंच। तो यहाँ पर बेल्ट को छोड़ के हम ट्वेल्व इंच पर निशान लगा लेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। उसके बाद ऊपर की तरफ भी हमें इसको स्ट्रेट कर लेना है। अब यहाँ से हमें आसन की गोलाई के लिए थ्री इंच पे मार्क करना है। नॉर्मली हम टू इंच पे मार्क करते हैं, लेकिन यहाँ पर फ्रंट और बैक साथ में कट कर रहे हैं, इसके लिए हम थ्री इंच की गोलाई देंगे। और यहाँ से हम वन इंच तिरछा लेंगे और गोलाई का शेप देंगे।
अभी हमें बॉटम लेना है। तो बॉटम है हमारा सेवन इंच, ओपन करने के बाद फोर्टीन इंच का हो जाएगा बॉटम राउंड। तो यहाँ पर हमें सेवन इंच में पाँच या छः इंच ज़्यादा लेना है प्लेट्स डालने के लिए। तो यहाँ पर हम थर्टीन इंच बॉटम लेंगे क्योंकि हमें बॉटम में गैदर्स डालनी है। अभी इन दोनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे स्ट्रेट। तो मार्किंग हो गई है, अभी हम कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी इसमें से दो पार्ट्स पकड़ते हुए हमें इसको ओपन करके रखना है। अभी यहाँ पर दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें सबसे पहले आसन में सिलाई लगानी है दोनों साइड में। तो हमने आसन में सिलाई लगा ली है। अभी इसको सेंटर से पकड़ेंगे हम इस तरह से और इस तरह से हम इसको ओपन करते हुए रखेंगे। अभी यहाँ पर बॉटम में हमें प्लेट्स डालनी है, तो बॉटम को हम इस ओपन करते हुए रखेंगे इस तरह से। यहाँ पर हम दोनों साइड में वन वन इंच पे मार्क कर लेंगे। तो साइड में वन इंच छोड़ना है और इसके बीच में हमें प्लेट्स डालनी है। तो यहाँ से यहाँ तक हमें इस तरह से छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है और इसे हमें फोर्टीन इंच का रेडी करना है पूरा, क्योंकि फोर्टीन इंच हमारा बॉटम राउंड है। तो यहाँ पर हमने फोर्टीन इंच तक की प्लेट्स डाल ली है। सेम इसी तरह से हम दूसरे पार्ट में प्लेट्स डालेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स में प्लेट्स डाल ली है। अभी हमें यहाँ पर पट्टी अटैच करनी है, तो इसको ओपन करके रखेंगे। और ये हमने एक स्ट्रिप ली है, इसकी जो विड्थ है वो थ्री इंच की है। इसे हम इसके ऊपर रख लेंगे। तो उल्टी साइड से रखना है और सीधी साइड में इसको पलट देना है। तो उल्टी साइड से ही हम इसको अटैच करेंगे। तो यहाँ पर इसको हम नेल से प्रेस कर लेंगे और एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे।
उसके बाद हमें इसको फोल्ड करना है हाफ इंच तक का और जो सिलाई लगाई है इसी के ऊपर हम इसको फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर आप कैनवस भी लगा सकते हैं, मैं इसको ऐसे ही स्टिच कर रही हूँ। तो इस तरह से ये हमने पट्टी लगा ली है बॉटम पार्ट में और ये वन इंच की है। दूसरे पार्ट में भी हम इसी तरह से पट्टी अटैच करेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स में पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी यहाँ पर हमें आसन को मिलाना है और सेंटर में सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर सेंटर में सिलाई लगा दी है। अभी हम इसका बेल्ट रेडी करेंगे। तो यहाँ पर हम हाफ इंच का फोल्ड करेंगे, उसके बाद 1.5 इंच का फोल्ड करेंगे और पूरे राउंड में स्टिच करेंगे। तो हमने पूरे राउंड में स्टिच कर लिया है। यहाँ पर थोड़ा सा ओपन रखा है इलास्टिक डालने के लिए और इलास्टिक की जो लेंथ है वो हमने 27 इंच की ली है। जितना आपका कमर का साइज़ है उससे आपको तीन इंच माइनस करके लेना है। अब यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे और इलास्टिक को हम इसके अंदर पास करेंगे। एक साइड से डाल के हमें इलास्टिक को दूसरी साइड से बाहर निकालना है और उसके बाद हमें इलास्टिक को ओवरलैप करना है और स्टिच कर लेना है। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको अंदर कर लेंगे और यहाँ पे जो हमने ओपन रखा है इसे हम स्टिच करेंगे। और उसके बाद इसको खींचते हुए इसके बीच में एक सिलाई लगा लेंगे जिससे कि इलास्टिक पलटेगा नहीं। तो इस तरह से ये हमारा इलास्टिक लग गया है।